Hello everyone, welcome to my channel कैसे हैं आप सब और आप सब की स्टड़ी कैसी चल रही है I hope आप सब की स्टड़ी बहुत अच्छी चल रही होगी friends और हमने एक सीरीज स्टार्ट की थी टारगेट रिस्टार्ट यूपी टीजीटी फ्रोम जिरो UPTZT के जो टारगेट्स हैं वो जिरो से स्टार्ट करते हैं Day 1, Day 2, Day 3, Day 4, Day 5 तक हमने इसको complete किया था और कल मैंने जो टारगेट दिया था वो बहुती कम और बहुती simple दिया था वो इसलिए क्योंकि कल festival था काफी time नहीं मिल पाया होगा Day 4 का जो टारगेट है उसको complete करने में तो बहुती कम टारगेट दिया था Day 5 का और I think ये भी complete नहीं हुआ है क्योंकि messages आ रहे थे कि टारगेट बहुत ज़ादा है हम नहीं कर पा रहे हैं और अगर आप housewife हैं आपके पास babies हैं और आप ये भी टारगेट complete नहीं कर पा रहे हैं तो ये बहुत कम टारगेट हैं ये तरगेट इतना ज़ादा नहीं है कि आप ना कर पाओ at least आप देखिए कितना कम टारगेट है Macbeth only एक play आपको पढ़ना है Shakespeare का grammar में only pronoun का topic आपको करना है literary terms 5 literary terms आपको करनी थी और vocab में आपको A letter के 10 और 10 synonyms complete करने थी यहाँ पर 20 पिछले थे और 10 ये और 30 आपको complete करने थे यहाँ पर 10 literary terms पहली थी और 5 बाद में करनी थी तो 15 total literary terms थी अगर कल आपका जो target है वो complete नहीं हुआ था और अगर ये complete नहीं हुआ है तो ठीक है एक दिन का time रखते हैं और day 5 तक जिसका लीजे जितने literary terms हो गई है और जितने vocab हो गई है उन सब को revise कर लीजे और 3 play हो गए है 12th night, merchant of Venice और Macbeth इन तीनों को complete कर लीजे और pronoun का और noun का topic दोनों complete कर लीजे 35 literary terms complete कर लीजे और synonyms, synonyms कितने हो चुके हैं 20, 40, 60 and 10 70 synonyms and antonyms है इनको complete कर लीजे तो यह जो target है 70 vocab और 35 terms, 3 plays और Shakespeare की biography और comments इन सब का आप revision कर लीजे यह short में मैं बता रही हूँ क्या क्या है clearly आपको बता दे रही हूँ एक बार, यहाँ पर बता देते हैं, देखिए 70 vocab A letter A letter से 70 vocab करनी है 35 literary terms 3 plays जो की पिछले targets में mention है, Shakespeare के Shakespeare की biography और critical comments ठीक है, इन सब को complete करना है और grammar में करना है noun and pronoun day 5 तक का आपको पूरा total revision करना है नया कोई target नहीं है today spelling mistake हो गया है कोई भी target आज हम नहीं रख रहे हैं यह पिछले target को ही revise करना है अगर आप इसको अच्छे से कर सकते हैं बहुत अच्छी बात है और इसको complete करने के बाद comment section में जुरूर बताइएगा कल की video में आपके कोई भी comments नहीं आए है कि आपने अपना target complete किया है या नहीं किया है और मानती हूँगी festival day था थोड़ा सब busy होंगे तो आज complete कर लीजे 800 के कोई बात नहीं है और जितना भी target हमारा day 5 तक का complete हो चुका है सभी उसको complete कर लीजे और कल की video में मैंने share किये थे कुछ important Shakespeare के जो sonnets थे जो कि most important sonnets थे TZT English के लिए जिनके last year में questions बहुत सारे पूछे गए है उनके according मैंने एक list बनाई थी जो भी बहुत ही important sonnets है तो इनको detail में video बनाने के लिए किसी ने बोला था तो उसको देख लेते हैं एक बार यह मैंने sonnet numbers लिखे हुए है और यह उनका title लिखा हुआ है और यह इनकी first two lines लिखी गई है ठीक है ना friends तो शेक्षपिर के जो sonnets से 154 sonnets total थे जिनने से 126 wh को उन्होंने dedicated किये थे और 26 जो sonnets से वो dark lady को dedicate किये थे और two sonnets उनके love sonnets थे शायद love sonnets नहीं sorry God को उन्होंने dedicate किये थे तो यही है sonnet number one यह इसका title है from fairest creatures और यह इसकी first two lines है मैं only sonnet number यहाँ पर mention कर रही हूँ कि कौन से कौन से important है आप इनकी जो lines हैं और इनके जो important चीज़े हैं उनको जाकर पढ़ लीजेगा sonnet number 18 shall I compare the most important sonnet है और सबसे ज़्यादा question से से पूछे जादा sonnet number 29 when in disgrace sonnet number 55 not marble nor the gilded monuments sonnet number 73 that time of year sonnet number 104 to me fair friend sonnet number 106 when in the chronicle sonnet number 107 not mine on fears sonnet number 116 let me know to the marriage sonnet number 129 the expense of spirit sonnet number 130 my mistress eyes and sonnet number 138 when my love swears और यह LT में भी है sonnet number 138 LT जो English का subject है उसमें इसको दिया गया है स्लेबस में sonnet number 144 to loves I have और यही है 13 sonnets है जो कि बहुत important है most important sonnets की यह list है इसके लिए आप लोगों ने बोला था कि इसकी एक details में वीडियो बना दीजेगा तो मैंने बना दी है most important sonnets जो की आपके previous year में सबसे ज़्यादा questions इनसे पूछे गए है उनसे मैंने यह list collect की है यह वीडियो मैंने पहले भी share की हुई है लेकिन फिर भी कर दे रही हूं तक के target को revision करना है friends तो ठीक है friends मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपिक के साथ तब तक के लिए Thank you so much